हमारा संविधान भारत की आत्मा है। संविधान ने देश के सभी नागरिकों को समान अवसर और समान अधिकारों से नवाजा है। मजहब, जाति, लिंग, समुदाय, अमीरी गरीबी से ऊपर उठकर सम्मान और न्यायपूर्ण जीवन जीने का हक संविधान ने हम सभी को दिया है। लेकिन कई बार जानकारी के अभाव में आपको न्याय नहीं मिलता, आप ठगा सा महसूस करते हैं, आपके साथ अन्याय होता है और आप चुप रहते हैं। लेकिन अब और नहीं, मुंह खोलिए और ये चुप्पी तोड़िए, अपने अधिकारों को जानें। आपके हक और हुकूक की बात करने, आपके अधिकारों से आपको रूबरू करवाने, आपको न्याय दिलवाने और सम्मान से सिर उठाकर जीने का हक देने के लिए हम आपको बताएंगे कि न्याय पाने की इस लड़ाई में आपको करना क्या है। क्या आपको पता है कि आपकी सरकार आपको Legal Aid यानी कि मुफ्त कानूनी सहायता देती है? Sansad TV आज से शुरू कर रहा है आपके हक, आपके हुकूक और आपके अधिकार से जुड़ा कार्यक्रम Aapka Kanoon. नमस्कार, स्वागत है आपका Sansad TV में और मैं हूं आपके साथ Amrita Chaurasia. तो क्या है आपके अधिकार, कैसे पा सकते हैं आप न्याय और आपकी मदद के लिए सरकार ने कानून में क्या-क्या प्रावधान किए हैं, आप जानेंगे उन सभी कानूनों के बारे में जो आपकी हिफाजत, आपकी सुरक्षा के लिए बनाए गए हैं। अगर आपके साथ कोई नाइंसाफी हो रही है या आपको आपका हक नहीं मिल पा रहा तो Sansad TV आपको देगा वो मंच जिसके जरिए आप जान सकते हैं अपने अधिकारों को, आप कर सकते हैं अपने हक की बात। हम मिलवाएंगे आपको देश के बड़े कानूनविदों और सलाहकारों से जो करेंगे आपकी मदद, देंगे आपको सलाह जिससे आप अपने आगे की राह खुद तय कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं Aapka Kanoon. तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये आपके कानून का सबसे पहला एपिसोड है और पहले एपिसोड में हम बात करेंगे भारत में leagal service Aid की, यानी देश में नागरिकों को दी जाने वाली मुफ्त कानूनी सहायता की। तो क्या है मुफ्त कानूनी सहायता, इसे लेकर देश में क्या कानूनी प्रावधान है, वो कौन-कौन से लोग हैं जो मुफ्त कानूनी सहायता पाने के हकदार हैं, कानूनी सहायता के लिए आप कहाँ जाएं, किससे बात करें, ऐसे तमाम सवाल जो आपके जहन में हैं और आप जानना चाहते हैं तो जुड़िए हमारे साथ। मेरे साथ एक खास पैनल मौजूद है, Bharat Parashar, जिला जज, member secretary, Delhi state legal service authority. Sir, बहुत स्वागत है आपका Sansad TV में। देश की जानी मानी लीगल पत्रकार जिनका 25 वर्षों से ज्यादा का अनुभव है, आप लीगल बीट देखती हैं, कवर करती हैं, Mala Dixit, स्वागत है आपका Sansad TV में। और साथ ही Supreme Court के अधिवक्ता हैं Umesh Sharma, सर आपका भी बहुत स्वागत है।
तो कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और सर, जैसा कि एक विडंबना ही कहेंगे कि जिस देश में सभी को समान अवसर जीने का, रहने का, खाने का, पीने का दिया गया है, उस देश का एक वर्ग ऐसा भी है जो अपने इन अधिकारों से वंचित है। उस वर्ग को या बहुत से लोगों को ये भी नहीं पता कि हमारी सरकार हमें मुफ्त कानूनी सहायता देती है। तो सबसे पहले तो मैं आपसे समझना चाहूँगी Bharat Parashar जी आ, कि ये दरअसल free Legal Aid क्या है, कैसे काम करती है, हमारे दर्शकों को समझाइए।
अमृता जी, सबसे पहले तो मैं Sansad TV आपको और आपकी टीम को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि इतना सुंदर कार्यक्रम का आपने आयोजन करा है और मुझे लगता है कि इस कार्यक्रम के ज़रिए जनता को कानून के बारे में बहुत अहम जानकारी प्राप्त हो सकेगी।
जी।
अब जैसा कि आपने पूछा कि मुफ्त कानूनी सहायता सलाह क्या है, मैं इस बारे में आपको बताऊं कि 1976 में हमारे संविधान में अनुच्छेद उनतालीस ए को इंट्रोड्यूस किया गया फोर्टी फर्स्ट अमेंडमेंट के तहत, जिसमें राज्य के ऊपर ये एक ड्यूटी की गई कि ये सुनिश्चित करेगा कि जो विधिक तंत्र है देश का वो इस तरीके से काम करे कि सब लोगों को, चाहे वो किसी भी धर्म के, जाति के, किसी भी वर्ग के हों, उन्हें समान अवसर के आधार पर न्याय सुलभ हो और ख़ास कर से वो आर्थिक या किसी और डिसेबिलिटी, निरोगता के कारण न्याय पाने में वंचित न रह जाए।
जी।
उसी अनुच्छेद उनतालीस ए के तहत लीगल सर्विसेज अथॉरिटीज़ एक्ट 1987 को सरकार ने बनाया और उसके under free legal aid provide करने के लिए लीगल सर्विसेज इंस्टीट्यूशंस बनाए गए, जिसमें central body national legal services authority supreme court level पे काम करती है और स्टेट्स में स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटीज़ हैं, District लीगल सर्विसेज अथॉरिटीज़ हैं।
जी।
इसी तरीके से दिल्ली में Delhi state legal services authority है।
जी।
इसके तहत सेक्शन 12 में कुछ कैटेगरीज प्रोवाइड की गई हैं और जो भी समाज का व्यक्ति उस कैटेगरीज के अंडर आता है, और मैं आपको बता दूं कि more than 80 percent of our population stands covered under that section, those categories, उन लोगों को हम लीगल सर्विसेज अथॉरिटीज़ के द्वारा न्याय निःशुल्क सहायता और सलाह दी जाती है।
जी।
इसके तहत जो भी कोई व्यक्ति हमारे पास पहुंचता है, जो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से पहुंच सकते हैं, हम उनको उनकी बात को सुन के उचित सलाह देते हैं और जहां भी ज़रूरत हो कि उनके तरफ से कोई केस दायर करने की, चाहे वो किसी कोर्ट में हो, ट्राइब्यूनल में हो या किसी भी ऐसी बॉडी जिसमें जुडिशल या क्वासी जुडिशल फंक्शंस होते हैं, उसमें हम उनका केस दायर करने में उनकी मदद करते हैं या उनके खिलाफ कोई केस हो उसको डिफेंड करने के लिए भी हम मदद करते हैं।
जी।
अब आपने पूछा कि क्या-क्या सहायता, उसमें जैसा आप जानते होंगे कि सिविल केस जैसे हम डालते हैं उसमें कोर्ट फीस देनी पड़ती है।
जी।
तो जहाँ भी किसी ऐसे केस में कोर्ट फीस देने की ज़रूरत लगती है तो हम कोर्ट फीस भी सरकार वहन करती है।
हम्म।
कहीं इंस्पेक्शन करने की ज़रूरत पड़ती है, इंस्पेक्शन का खर्चा भी हम वहन करते हैं। कोई सर्टिफाइड कॉपी लेनी है उसका खर्चा भी हम वहन करते हैं और जो अधिवक्ता की सर्विस दी जाती है वो बिल्कुल निःशुल्क दी जाती है।
जी। जी बिल्कुल, बेहतरीन है ये सारी सुविधाएं जो देश के नागरिकों के लिए है, लेकिन विडंबना है कि बहुत से लोगों को ये पता नहीं है। Mala Dixit जी, चूँकि आप पत्रकार हैं, लीगल बीट को देख रही हैं पिछले 25 वर्षों से, मैं आपसे समझना चाहूँगी, बहुत से लोग अभी भी ऐसे हैं जिन्हें नहीं पता है कि Legal Aid, जो कि free leagal aid जैसी कोई सुविधा इस देश में मौजूद भी है। वो दर दर भटकते हैं, सालों साल उनका मुकदमा चलता है या कई बार वो चुप्पी साध लेते हैं और अपराध को बर्दाश्त कर लेते हैं, सहन कर लेते हैं। आपको क्या लगता है कि आखिर क्यों ऐसा है कि कहीं जागरूकता की कमी है या हमें और ऐसे कौन से स्टेप्स उठाने पड़ेंगे कि ये जो सुविधा है वो ज़्यादा से ज़्यादा जनमानस तक पहुंचे?
देखिए, आपने बिल्कुल सही कहा कि ये भाई अभी भी बहुत सा वर्ग है जिसको मालूम नहीं है।
हम्म।
अपने देश में इतनी बड़ी सुविधा दी जा रही है free leagal aid की, हर तरह की कानूनी सहायता है, लेकिन लोगों को जानकारी में नहीं है।
जी। हम्म। हम्म।
मैं देख रही हूँ वैसे कोर्ट में, हर कोर्ट में Legal Aid का एक ऑफिस होता है जिसमें वो मुफ्त कानूनी सहायता उपलब्ध होती है।
हम्म। हम्म।
अगर जो कोई भी कोर्ट जाता है वो थोड़ा सा पता कर ले तो उसे वो दफ्तर मिल जाएगा, एक रूम में होता है छोटा सा, और वहाँ ऑफिसर्स और मददगार बैठे होते हैं।
हम्म। जी।
लेकिन मेरा मानना है कि इसका अभी प्रचार कम है और इसका इतना प्रचार होना चाहिए कि जैसे कि पुलिस थाना आदमी को पता है कि हमको कोई दिक्कत हुई, मारपीट हुई, झगड़ा हुआ, कुछ भी, तो हमको पुलिस के पास जाना है और यहाँ पर हमको सुविधा मिलेगी।
हम्म। हम्म। जी।
इसी तरह से उसको कानूनी सहायता के बारे में मालूम होना चाहिए।
बिल्कुल।
इसके लिए तरीका एक मुझे लगता है जो आ, मेरा सुझाव है, जैसे थाने में, बहुत से थानों में Legal Aid के ऑफिस हैं, कनेक्टिविटी रहती है, लेकिन पुलिस का ये फ़र्ज हो कि जब कोई उसके पास फरियादी आए तो उसको वो वहीं बताया जाए कि आपको ये कानूनी सहायता मिल सकती है फ्री, आप इस क्राइटेरिया में आते हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
दूसरी चीज़, अगर कोई कोर्ट कचहरी जाता है तो जब वो केस फाइल कर रहा है उसी समय उसको सूचित किया जाए कि आपको, आप क्या इस रेंज में आ रहे हैं, जैसे कि रेंज है 3 लाख रुपए सालाना या 4 लाख रुपए सालाना आय वाला व्यक्ति, लेकिन महिलाएं, बच्चे, बुजुर्ग ये टोटल फ्री हैं, या जो दिव्यांग हैं, किसी भी तरीके से पीड़ित हैं, जो विक्टिम है वो रेप विक्टिम हो, बाढ़ विक्टिम हो, प्राकृतिक आपदा के, इनके सबके लिए टोटल फ्री है।
हम्म। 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 जी। हम्म।
तो इनको वहीं पर बता दिया जाए कि आपको इस तरह कानूनी सहायता मिल सकती है, इससे प्रसार होगा।
जी।
अभी इसकी पब्लिसिटी कम है।
हम्म। बिल्कुल।
दूसरे, मुझे लगता है, मैं खुद भी साइट देख रही थी, अभी भी उसको लोकल लैंग्वेजेस में और हिंदी में और प्रचारित करने की ज़रूरत है, अंग्रेजी से आगे बढ़ने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, मैं इसी पे आना चाह रही थी क्योंकि वो वर्ग जिसे Free Legal Aid मिलता है वो थोड़ा सा पिछड़ा हुआ वर्ग है, कम पढ़े लिखे हाँ। लोग हैं, गरीब हैं, उन्हें अपने अधिकारों के बारे में बिल्कुल नहीं पता। और ऐसे में अगर वो सुविधा बहुत ही सरल भाषा में और हर जगह मौजूद हो, कम से कम उनकी जानकारी में हो, जैसे सबको पता है कि अगर अपराध हुआ तो हम एफआईआर दर्ज कराने जाते हैं, तो कानूनी अगर आपको चाहिए अपना अधिकार या फिर सहायता तो आपको जाना है leagal service Aid के ऑफिस में, ये आपको पता हो, ये सुनिश्चित होना बहुत ज़रूरी है। इस पर मैं आपसे बातचीत करूंगी Bharat Parashar जी, लेकिन चर्चा में Umesh Sharma जी मैं आपको शामिल करना चाहूँगी। आप वकील हैं Supreme Court के। अगर मैं एक वकील के तौर पर आपसे पूछूँ कि कितनी जिम्मेदारी बनती है एक वकील की, अगर एक वकील वॉलेंटरी और ख़ासकर वो वकील जो बहुत संपन्न हैं, free Legal Aid प्रोवाइड कराने में खुद का आपका अपना जो इनिशिएशन है वो किस तरह का रहता है, मैं ये ज़रूर जानना चाहूँगी।
जी, इसमें मैं ये कहूँगा कि वकील जो स्वतः रूप से बहुत सारा काम free Legal Aid तो आप नहीं कह सकते, लेकिन करते हैं हेल्प करने के लिए।
हम्म
हमें भी महसूस होता है कि इसमें रिसोर्सेज की वजह से ये केस बिगड़ जाएगा तो हम वहाँ करते हैं।
हम्म
लेकिन मुझे ऐसा अब लग रहा है जिस तरह से कानूनी सेवाओं का प्रस, जो प्रसार हो हुआ है अभी, इसमें एक वकीलों से सामंजस्य बिठाने की आवश्यकता लग रही है मुझे। और ऐसा लग रहा है कि जो ये फॉर्मल सेटअप बना है इसमें अगर अधिवक्ता आगे बढ़कर काम करें, इसके साथ मिलकर कंधे से कंधा मिलाकर, तो काफ़ी अच्छा रहेगा। और मेरा ऐसा मानना है कि इस मतलब लिटिगेशन के अलावा भी लीगल एडवाइस या जो आपको कोई क्लैरिटी नहीं है किसी विषय पे, वो सब सुविधाएं यहाँ मिलती हैं। इसके बारे में लोग कम जानते हैं और इसका प्रचार प्रसार ज़्यादा हो। अधिवक्ता के रूप में तो हम करते हैं, हमें कई बार कोर्ट भी अपॉइंट कर देती है। एमिकस क्यूरी का एक कंसेप्ट है कि फ्रेंड ऑफ द कोर्ट आपको अपॉइंट कर दिया जाता है, तो हम उस केस को करते हैं।
हम्म हम्म
और एक एक इनफॉर्मल अरेंजमेंट है, लेकिन इसका एक फॉर्मल कोऑर्डिनेशन बार और बेंच के बीच में हो और अधिवक्ताओं को ज़्यादा से ज़्यादा इन्वॉल्व किया जाए उस तरह से, या स्वतः आए जो एफ्लुएंट लॉयर्स हैं वो स्वतः आए कि मैं साल में इतने केस ऐसे जो भी हैं पर्टिकुलर कोई क्राइटेरिया सेट कर ले कि मैं इतने केस इनके ऐसे करूँगा या एक्सीडेंट विक्टिम के करूँगा या कुछ भी करूँगा, तो वो अपने स्किल से आ, समाज में डायरेक्ट कंट्रीब्यूशन जो योगदान है वो दे सकते हैं, मुझे ऐसा लगता है।
जी, जी ठीक है। अब मैं Bharat Parashar जी आपका रुख करूंगी। मुफ्त कानूनी सेवाओं में हमारे दर्शकों को बताइए कि क्या क्या सेवाएं जो हैं वो शामिल हैं और इसके लिए आवेदन कैसे किया जा सकता है, what is the process?
See, जैसे माला जी ने बताया कि सबसे पहले तो मैं वो थोड़ी कैटेगरीज के बारे में बताना चाहूँगा। सेक्शन 12 जो लीगल सर्विसेज अथॉरिटीज़ एक्ट है वो कुछ कैटेगरीज को चिन्हित करता है जो मुफ्त कानूनी सेवा और सलाह के लिए हैं।
हम्म
जैसा माला जी ने बताया कि सारी वुमेंस बिना किसी इनकम के क्राइटेरिया के, सभी बच्चे अठारह साल तक की उम्र के, सीनियर सिटीजन्स जिनकी वार्षिक आय चार लाख रुपए तक है, ट्रांसजेंडर्स जिनकी वार्षिक आय चार लाख रुपए तक है, और कोई व्यक्ति जिसकी वार्षिक आय तीन लाख रुपए तक है, acid attack victims, victims of mass trafficking, और सबसे महत्वपूर्ण एक कैटेगरी है अंडर ट्रायल प्रिजनर्स।
हम्म हम्म हम्म
जितने भी इनमेट्स हैं जेल में वो सब मुफ्त कानूनी सलाह और सहायता के लिए हकदार हैं।
हम्म
अब आपने दूसरा सवाल किया कि आवेदन कैसे करें।
जी।
देखिए, इसके बहुत सारे तरीके हैं। एक तो जैसे माला जी ने बताया कि हर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कॉम्प्लेक्स में हमारा एक फ्रंट ऑफिस है।
ओके।
हमारा डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी का ऑफिस है, उसका एक फ्रंट ऑफिस है जहां एक वकील साहब और पैरालीगल वॉलंटियर मौजूद रहते हैं।
जी।
तो दिल्ली में जैसे सात डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कॉम्प्लेक्स हैं, तो हर कोर्ट कॉम्प्लेक्स में एक फ्रंट ऑफिस है जिस पे कोई भी व्यक्ति आके हमसे अप्रोच कर सकता है, हमसे कानूनी सहायता और सलाह मांग सकता है। उसे एक एप्लीकेशन फॉर्म भरवाते हैं और एक एफिडेविट उसे देना होता है।
हम्म
इसके अलावा जो हमारे तक नहीं पहुंच सकते ऐसे कोर्ट कॉम्प्लेक्स में, हमारी एक twenty four by seven helpline number है पंद्रह सोलह।
जी जी।
उस पंद्रह सोलह पे अगर आप कॉल करेंगे, हमारे जो वकील साहब उस पर हैं वो इमीडिएटली रिस्पॉन्ड करेंगे।
ठीक है।
जो उचित सलाह है वो वहीं पर आपको प्रोवाइड करेंगे। और अगर ऐसी कोई सरकमस्टांस है जिसमें आप हमारे तक आने में सक्षम नहीं हैं, तो हमारी ये कोशिश रहती है कि हमारे वकील साहब हमारी तरफ से अथॉरिटी आप तक पहुँचे, आपके घर तक।
हम्म हम्म जी। हम्म
इसके अलावा अभी हमने लीगल सर्विसेज डे नौ November को जो था, हमने इसी पंद्रह सोलह में एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग लिंक शुरू किया है जो दस से पाँच शुरू रह चालू रहता है।
जी।
उसमें आप हमसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए वीडियो के समक्ष आप हमसे कानूनी सहायता सलाह ले सकते हैं।
जी।
इसके अलावा Delhi state legal service authority ने एक विधिक सेवा ऐप किया है जो आप एंड्रॉयड प्ले स्टोर के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं। उस पर भी आप अगर हमसे रिक्वेस्ट करेंगे तो हम आप तक शीघ्रातिशीघ्र पहुंचेंगे।
हम्म जी।
हमारी ईमेल है, ईमेल पर भी आप अगर हमें रिक्वेस्ट डालेंगे तो हम आप तक पहुंचेंगे। ये तो हुआ कि आप हमें कैसे आवेदन करें।
जी।
और जैसा मैंने आपको बताया कि हम आपको उचित सलाह देंगे आपकी बात सुन के। अगर ऐसा हमारे वकील साहब ने ओपिनियन दिया कि आपके समस्या को सुन के कि कोई केस दायर होना है या आपकी तरफ से कोई केस को डिफेंड होना है, तो हम उसमें आपको निःशुल्क मुफ्त कानूनी सहायता एवं सलाह देंगे और कोई भी खर्चा होगा वो हम वहन करेंगे।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो ये बहुत बड़ी सुविधा जो कि देश के आम नागरिकों के लिए है। और इसमें मैं दर्शकों को ये भी बता दूं कि जो सर बता रहे थे वो डालसा को कैसे अप्रोच करना है उसके लिए बता रहे थे। लेकिन ये जो सुविधा है नालसा यानी कि सेंट्रल लेवल पर जो है, और हर स्टेट की अपनी leagal service Aid Authority है हर स्टेट की, उसके बाद ज़िला वाइज भी है, डिस्ट्रिक्ट वाइज भी है, मतलब ये छोटे से छोटे ब्लॉक स्तर तक भी है, हर स्टेट में है, यानी कि पूरे देश के लोग इस सुविधा का फ़ायदा उठा सकते हैं। और इसी के साथ Mala Dixit जी आपका रुख करना चाहूँगी।
मैं आपको नालसा का भी एक बता दूं, twenty four by seven helpline number है पंद्रह सौ पंद्रह एक जीरो जीरो, उसके थ्रू भी आप हमारे तक पहुंच सकते
जी जी ज़रूर। हम्म हम्म ठीक, हाँ। Mala Dixit जी, सवाल मेरा आपसे ये है कि हम सभी जानते हैं कि कानून, किसी ने मुझसे बातों बात में कहा था कि अगर आपको आ, सक्षम बनना है और बहुत एक्सपर्ट बनना है जीवन में और सब कुछ सही आपका चले तो आपको कानून और अर्थशास्त्र का ज्ञान होना जो है वो बहुत ज़रूरी है। मैं आपसे ये जानना चाहूँगी, क्योंकि हम लोग प्रोफेशनली कानून की डिग्री लेते हैं, बहुत सारे बच्चे जो हैं वो कानून की पढ़ाई जाके प्रोफेशनल कोर्स में ऑप्ट करते हैं, आप जर्नलिस्ट हैं, कितना ज़रूरी आप ये मानती हैं कि जो कानून की शिक्षा है वो स्कूलों में, कॉलेज में विषय का एक जो सब्जेक्ट्स होते हैं उसका एक हिस्सा बनाया जाए, कम से कम एक जो प्राइमरी लेवल की शिक्षा है जो वो बच्चों को पता हो कानून क्या है, हमारे अधिकार क्या हैं, कितना ज़रूरी है ये?
नहीं, आपने बिल्कुल सही कहा, क्योंकि कानून की सबसे पहली शर्त जो है वो यही है कि इग्नोरेंस यानी जानकारी ना होना कोई माफ़ी नहीं है कि हमको तो मालूम ही नहीं था कि हमने कानून का उल्लंघन किया, और वो अगर उल्लंघन कर देता है तो उसमें कोई माफ़ी नहीं है, आपके अनजान होने, इग्नोरेंस होने की आपको सज़ा तो मिलेगी।
जी। हम्म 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 जी।
तो ये चीज़ पहले ही तय करती है कि आप बेसिक लेवल पर कानून का ज्ञान दें और ये स्कूलों से ही शुरू किया जाए।
जी। हम्म
उसके बहुत तरीके हो सकते हैं छोटे-छोटे, जैसे हम लोग भी पढ़े थे, हमने संविधान पढ़ा है, संविधान में रिट ज्यूरिडिक्शन पढ़ा है कि पांच रिट होती हैं, उसमें हाई कोर्ट में ये रिट डाल सकते हैं, Supreme Court में भी पांचों होती हैं और इनहेरेंट पावर है Supreme Court और हाई कोर्ट को कि जहाँ पर भी आपके जीवन का, स्वतंत्रता के, इन सब अधिकारों का हनन हो रहा है तो आप एक रिट डाल सकते हैं, एक इवन आप एक चिट्ठी लिख के डाल सकते हैं और उसको भी पीआईएल में रिट की तरह ट्रीट किया जा सकता है।
हम्म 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 हम्म
तो ये छोटी चीज़ों के साथ ये भी शुरू होना चाहिए कि जैसे आपने रेड लाइट जंप की तो ये अपराध है, इस पर इतना जुर्माना होगा, छोटे-छोटे क्लास से छोटी-छोटी चीज़ें।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
या आपको कोई दिक्कत हुई तो हम लोगों को स्कूल से ही पढ़ाया जाता था कि सौ नंबर पुलिस का है, एक सौ दो नंबर आपको एम्बुलेंस का, इस तरह से बहुत छोटे-छोटे से करके अगर हर कोर्स में हम थोड़ा-थोड़ा डालते जाएंगे, जो हमारे नैतिक शिक्षा का पार्ट होता था चाहे उसमें ही जोड़ दिया जाए या कहीं से भी, तो थोड़ी-थोड़ी जानकारी होती चली जाएगी, ना तो वो भार लगेगी और ना व्यक्ति इग्नोरेंस होगा कि उसको नहीं मालूम।
हम्म जी। हम्म हम्म
और उसी जगह Legal Aid को इंट्रोड्यूस किया जाना चाहिए कि कैसे मुफ्त कानूनी सहायता मिल सकती है।
जी। बिल्कुल।
जैसे बताया जाता है बच्चे को कि बेटे ऐसा होगा तो पुलिस पकड़ती है, पुलिस पकड़ेगी, ऐसे ही पता होना चाहिए कि अगर कोई व्यक्ति मुसीबत में फंसा तो वहाँ पर दफ्तर होता है Legal Aid का, वहाँ जाइए, आपको मदद मिलेगी।
बिल्कुल। हम्म।
जैसे वन स्टॉप सेंटर्स महिलाओं के लिए खोले गए हैं।
हम्म हम्म।
अब वन स्टॉप सेंटर्स क्या हैं, वो एक एक सेंटर बना दिया गया है जहाँ कोई विक्टिम महिला जाएगी, जो चाहे वो घरेलू हिंसा से प्रताड़ित हो या किसी अपराध से प्रताड़ित हो, चाहे किसी तरह का हैरासमेंट है, उसको मेडिकल एड, उसको Legal Aid, उसको पुलिस का ये सारी एड सारी एक जगह मिलती, उसी को वन स्टॉप सेंटर कहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन कितने लोगों को मालूम है
बिल्कुल, किसी महिला को अगर रात में अपराध के साथ घर से बाहर निकाल दिया जाता है, वो शायद सड़क पर रहने को मजबूर है, क्योंकि उसे पता ही नहीं है कि वन स्टॉप सेंटर है, हम वहाँ जा सकते हैं और हमारी सुरक्षा के लिए सब कुछ वहाँ है और हमें Legal Aid भी मिलेगा आगे चलकर, रहने तक की व्यवस्था है।
रहने तक की व्यवस्था करने, लेकिन लोगों को मालूम नहीं है,
और यही तो ज़रूरत है कि हम इसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रचार करें ताकि लोग जागरूक हों और लोग दूसरों को भी बताएं।
प्रचार करा जाए इसका।
अगर मुझे पता है तो मैं किसी दूसरे को बताऊं, ये एक चेन बन जाए।
हाँ।
चूँकि वक्त की कमी है, इसमें चाहूँगी जल्दी जल्दी अपने क्वेश्चंस को भी समेटूं, बहुत सारे सवाल हैं और वक्त कम है। Umesh Sharma जी, एक लॉयर के रूप में आपको क्या लगता है कि जो free Legal Aid है, आपके पास बहुत सारे ऐसे गरीब लोग आते होंगे या ऐसे मामले आते होंगे जो आपने देखा होगा, जो बेचारे परेशान होंगे, कितना ज़रूरी हो जाता है और आप लोगों का कंट्रीब्यूशन किस तरीके से रहता है उसमें?
जी, मेरा ऐसा मानना है, एक पुरानी कहावत है अंग्रेजी की, stitch in time saves nine.
जी।
हर झगड़ा बहुत छोटा होता है और वो किन्हीं कारणों से बढ़ता चला जाता है, जब बहुत आगे बढ़ जाता है तब जाकर लोगों को अलर्ट होना पड़ता है कि हमारे स्टेक्स हाई हो गए या कुछ हो गया।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ पर जो ये कानूनी सहायता आपको मिल रही है वो बहुत बहुत ही अच्छा रोल प्ले करेगी।
हम्म।
आपका छोटा झगड़ा है, कोई विवाद है, कुछ भी है, तो उसको वहीं बैठकर एडवाइस दे दिएगा। आपको पता लग गया कि आप इसमें आगे बढ़ेंगे तो आपके हाथ में क्या आएगा, या दूसरी पार्टी को पता लग गया कि आप आगे बढ़ेंगे तो क्या लगेगा।
हम्म।
वहाँ जो ये कानूनी सहायताएं हैं जो आपके डोर स्टेप पर हैं, क्योंकि हर कोई अधिवक्ता के यहाँ जाने से हिचकता है, डरता है, उसमें कॉस्ट इन्वॉल्व है।
हम्म।
और एक नई चीज़ जो अभी हमने लॉकडाउन में देखी कि आईटी टूल्स का यूज़ होकर बहुत कुछ, जैसा कि अभी जज साहब ने बताया भी कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से एडवाइस आप ले रहे हैं, तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और बहुत सारा मटेरियल हम एआई बेस्ड डाल सकते हैं, जिसमें आपके अधिकार शिक्षा के लिए भी अगर एआई बेस्ड कुछ मटेरियल है तो शिक्षा में भी वो काम आएगा कि किसी को कुछ पूछना है कि मैं लाल बत्ती जंप करूंगा तो क्या क्या कंसिक्वेंसेज होंगे, सारी जजमेंट्स उसको दिखाई दे जाए, क्या उसके पनिशमेंट होंगे, या मैं किसी शोर मचाऊंगा या स्टीरियो तेज़ बजाऊंगा तो क्या होगा।
हम्म। जी। हम्म।
छोटी छोटी चीज़ें जो अवेयरनेस को क्रिएट करेंगी, ये सब आपस में जुड़े हुए हैं।
जी।
और अगर अवेयर होगा तो ऑफेंस कम करेगा। ऑफेंस गलती से हो जाता है, बाद में फिर कानून ये कहता है कि आप अवेयर नहीं थे, इसकी कोई माफ़ी नहीं है।
जी।
तो ये मुझे ऐसा लगता है कि आईटी टूल्स, खासकर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग या ऑडियो कॉन्फ्रेंसिंग या जो रिमोट से हम बहुत सारी चीज़ें रिमोट एरियाज़ को कनेक्ट कर सकते हैं, बता सकते हैं, समझा सकते हैं, वो बहुत अच्छा रहेगा। अभी किसी को अगर ब्रांडिंग के नाम पर कोई दूर के क्षेत्र से कोई छोटी सी बात भी पूछना चाहते हैं तो उनको लगता है कि किसी Supreme Court के लॉयर से हमको फ़ोन आते हैं, वो छोटी छोटी बातें पूछते हैं, मेरा चालान हो गया, ये हो गया है, वो हमारा विषय नहीं होता लेकिन फिर भी हम बता देते हैं तो वो एक सैंक्टिटी के साथ उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं कि हाँ Supreme Court के सर्वोच्च न्यायालय के अधिवक्ता ने बताया तो उस बात को मान जाते हैं।
जी ठीक है, ठीक है, हम्म ठीक है।
तो ये कोऑर्डिनेट होना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है।
Bharat Parashar जी, चूंकि दर्शकों को ये पता है कि Free Legal Aid जैसी कोई सुविधा है, हम आवेदन कर सकते हैं, लेकिन सवाल अब मेरा ये है कि अगर कानूनी सेवा नहीं मिलती है तो क्या इस पर शिकायत की जा सकती है? बहुत संक्षिप्त में आंसर।
जी, हमारी district legal service authorities regulations हैं, उसमें रेगुलेशन टेन क्लॉज फाइव में अगर आपको कानूनी सेवा देने से इनकार किया जाता है तो जो हमारे District Judge हैं, डिस्ट्रिक्ट Legal Services Authority के चेयरमैन होते हैं, आप उनके पास अपील दे डाल सकते हैं और वो इसकी सुनवाई करके आपकी अपील को फैसला करेंगे।
जी हम्म हम्म जी।
और अगर आप जो ये कानूनी प्रसार की बात कर रहे हैं, जागरूकता के बात कर रहे हैं, जैसे माला जी ने, उमेश जी ने भी कहा, मैं इस बारे में बताना चाहूँगा कि हमने दिल्ली के डिफरेंट स्कूल्स में, कॉलेजेस में एड ऑन कोर्सेज शुरू करे हुए हैं।
हम्म
Leagal Services पे एक इंट्रोडक्टरी कोर्स शुरू किए हैं, हमने लीगल सर्विसेज क्लिनिक ओपन करे हैं और हम बच्चों के को बेसिक कानून की जानकारी प्रोवाइड कर रहे हैं।
हम्म
स्कूल के टीचर्स, स्टाफ को, खासकर से मैं मेंशन करना चाहूँगा कि हमने पॉक्सो एक्ट के, जिसके इस साल दस साल पूरे हुए हैं, उसके उसमें गुड टच बैड टच के बारे में करीब पचास हज़ार से ज़्यादा बच्चों को हम ये जानकारी एजुकेट कर चुके हैं, उनके स्कूल के टीचर्स को, स्टाफ को, और उनके ज़रिए हम उनके परिवार को, उनके मोहल्ले में ये जानकारी का प्रसार कर रहे हैं।
एजुकेट कर रहे हैं।
हम दिल्ली के दूर दूर दराज के गांव में भी जाके अवेयरनेस कैंप्स लगा रहे हैं।
जी।
तो हमारा ये एक मैंडेट है लीगल सर्विसेज अथॉरिटीज़ एक्ट के अंडर लीगल लिटरेसी देना और लीगल अवेयरनेस करना, पर ये इसमें निरंतर हमारी कोशिश जारी है।
जी बिल्कुल। और इसके साथ सवाल एक ये भी है कि क्या कोई ऐसी परिस्थिति भी है जिसमें कानूनी सेवाओं को वापस लिया जा सकता है?
यस, ये आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। इसमें हमारी अधिनियम में, अधिनियम पंद्रह जो रेगुलेशंस हैं, अगर किसी व्यक्ति ने हमें गलत जानकारी देके निःशुल्क कानूनी सहायता या सलाह लिया गया और ऐसा कोई फ्रॉड कमिट किया, उस अवस्था में हम उनसे कानूनी सहायता को वापस ले सकते हैं।
हम्म वापस ले सकते हैं।
अगर वो किसी प्रकार से इसका मिसयूज़ कर रहा है, हमारी अथॉरिटी के लॉयर्स के साथ कॉपरेट नहीं कर रहा, तो हम ऐसे उसमें वो सहायता को वापस ले सकते
हम्म हम्म वापस ले सकते हैं।
और परंतु और किसी एक और भी चीज़ इसमें इंपॉर्टेंट बता दूं, जिस व्यक्ति को हमने कानूनी सहायता दी है और अगर उसकी मृत्यु हो जाती है किसी कारणवश, और ख़ास करते सिविल मैटर्स में जहाँ पे राइट टू स्यू और डिफेंड सर्वाइव करता है, तो वहाँ उसके परिवारजनों को भी हम ऐसी कानूनी सहायता प्रदान करें।
हम्म। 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 जी। जी, बिल्कुल बिल्कुल। चूँकि समय की बहुत कमी है और वो वक्त आ चला है जब हम कार्यक्रम को समाप्त करेंगे, तो मैं चाहूँगी एक एक फाइनल कमेंट Mala Dixit जी, हम कानून की जागरूकता की बात कर रहे हैं और जैसा कि Umesh Sharma जी ने कहा कि आ, कानून कहता है कि you should know, आपको पता होना चाहिए, तो ये हमारी भी जिम्मेदारी है कि they should know, और उसके लिए हमें क्या क्या करना है वो हमें सब कुछ करना होगा, चाहे हम मीडिया के माध्यम से करें, आप लॉयर हैं, आप जर्नलिस्ट हैं और आप अथॉरिटी से हैं। आपका फाइनल कमेंट।
मैं ये कहूँगी, शायद बहुत कम लोगों को मालूम होगा कि अपने यहाँ कॉमन सर्विस सेंटर्स हैं जहाँ पर वो आधार बनवा सकते हैं लोग जा कर के, रूरल एरियाज़ में ज़्यादा हैं और सिटीज़ में भी हैं, बाकी सारी सेवाएं ले सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये भी लोगों को मालूम होना चाहिए कि वहाँ पर भी वो मुफ्त कानूनी सहायता ले सकते हैं।
हम्म।
वो वहाँ पर जाएं, उनकी जो समस्या है वो अगर कहेंगे तो प्रो बोनो यानी मुफ्त में कोई वकील उनको सलाह देगा।
हम्म।
और जैसा पराशर साहब, जज साहब बता रहे हैं कि अगर वो क्राइटेरिया में आते हैं कि जो सेक्शन 12 में तय है कि इतने इतने हो, तो उनको टोटल फ्री लीगल वो एड मिलेगी।
हम्म। हम्म। जी।
तो सबसे पहले मैं ये जानकारी देना चाहती हूँ कि जितने भी हमारे दर्शक हैं वो जान लें कि उनको आसपास कहीं नहीं, कॉमन सर्विस सेंटर ही चले जाएं और वहीं पर जाकर के भी अगर वो चाहें तो उनको वो मुफ्त कानूनी सहायता वहाँ से भी मिल सकती है।
हम्म। बिल्कुल। Umesh Sharma जी।
जी, मेरा मानना ऐसा है कि बहुत ही ऑब्जेक्टिव एडवाइस आती है जब भी Legal Aid से आती है तो, क्योंकि अधिवक्ता प्रोफेशनल है तो कहीं ना कहीं प्रोफेशनल कंसिडरेशन आता है, ये मैं अधिवक्ता होते हुए बोल रहा हूँ, तो वो ऑब्जेक्टिविटी इस सर्विसेज में आ सकती है, इसलिए इसका प्रचार प्रसार ज़्यादा हो तो मुझे ऐसा लगता है कि विवाद कम होंगे और बहुत छोटी छोटी स्तर पे मुकदमों को निपटाया जा सकेगा, मुझे ऐसा लगता है।
हम्म। जी जी बिल्कुल। एक बहुत ही सार्थक चर्चा रही और हमारा जो मकसद है, हमारा जो उद्देश्य है वो यही कि आप ये जानें कि आपका अधिकार क्या है। चाहे आप घरेलू हिंसा का शिकार हो रहे हैं या बुजुर्ग माता पिता को उनके बच्चे उनके ही अधिकार से वंचित कर रहे हों, या बच्चों को, या फिर किसी भी तरह की आपको अपने ऑफिस में या फिर किराएदार को या फिर मकान मालिक को, किसी को भी किसी भी तरह की प्रताड़ना से जूझना पड़ रहा हो, तो ये वो मंच है Aapka Kanoon, Sansad TV की एक खास पहल जहां पर आएंगे। और ये चूंकि आज पहला एपिसोड था, अगले एपिसोड से हम टॉपिक वाइज चलेंगे और उस टॉपिक पे अपने जो हमारे दर्शक हैं वो सीधे हमसे सवाल पूछेंगे, हमें मेल करेंगे।
Aapka Kanoon dot Sansad TV at the rate Gmail dot com पर, और आपके सवालों को हम अपने कार्यक्रम का हिस्सा बनाएंगे और जो हमारे जानकार हैं वो उसका जवाब देंगे। बहुत शुक्रिया आप सभी दर्शकों का भी और आपका इतना वक्त निकालने के लिए और हमारे दर्शकों को जागरूक करने के लिए। तो रहिए जागरूक, अपने अधिकारों के प्रति रहिए सतर्क। नमस्कार, शुक्रिया।